नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं आपके एजुकेटर गौरव और स्वागत है आपका Exam Tak में। आज हम इस वीडियो में सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल 2023 से संबंधित काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, जो कि आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होंगे। सो गाइस, आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक बिना स्किप करते हुए देखिएगा। चलिए तो ज़्यादा टाइम वेस्ट न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन भारत के किस राज्य में किया गया? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, गोवा। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन गोवा राज्य के पांच शहरों मापुसा, मडगांव, पंजिम, पोंडा और वास्को में किया गया है, जबकि साइकिलिंग और गोल्फ स्पर्धाएं दिल्ली में आयोजित की गईं। गोवा ने पहली बार राष्ट्रीय खेलों की मेजबानी की है और इस साल राष्ट्रीय खेलों की आधिकारिक तौर पर शुरुआत 26 अक्टूबर से हुई थी, लेकिन बैडमिंटन, भारोत्तोलन, जिम्नास्टिक और कुछ अन्य खेल 26 अक्टूबर से पहले ही शुरू हो गए थे। वहीं बात करें इन खेलों के समापन की, तो इनका समापन 9 नवंबर 2023 को हुआ है। अगला क्वेश्चन, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का आदर्श वाक्य क्या है? तो यहाँ पर right answer option number B, get set Goa. यहाँ पर गाइस आपको ध्यान देना है, ये राष्ट्रीय खेलों का कौन सा संस्करण है? सैंतीसवां संस्करण है। अगला क्वेश्चन, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का शुभंकर क्या है? तो यहाँ पर right answer option number D, Moga. बात करें मोगा की, तो मोगा को एक भारतीय बाइसन के प्रतीकात्मक प्रतिनिधित्व के रूप में दर्शाया गया है, जो गुणों के एक समूह का प्रतीक है, जिसमें लचीलापन और बाधाओं को दूर करने की क्षमता शामिल है। मोगा कोंकणी भाषा का शब्द है, जिसका अर्थ प्रेम या लव होता है। और आप इस पिक में देख सकते हैं, ये है मोगा। अगला क्वेश्चन, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में प्रथम स्थान किसने प्राप्त किया? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, महाराष्ट्र। महाराष्ट्र 80 स्वर्ण, उनहत्तर रजत और उन्यासी कांस्य पदक समेत 228 पदकों के साथ राष्ट्रीय खेल 2023 पदक तालिका में शीर्ष पर रहा है। और इस टेबल में आप देख सकते हैं महाराष्ट्र ने 80 गोल्ड प्राप्त किए हैं और इसके टोटल मेडल हैं 228। सर्विसेज ने छियासठ गोल्ड और टोटल मेडल 126 प्राप्त किए हैं। हरियाणा ने बासठ गोल्ड और टोटल एक सौ बानवे मेडल प्राप्त किए हैं। मध्य प्रदेश ने सैंतीस गोल्ड और टोटल 122 पदक प्राप्त किए हैं। आगे डिस्कस करें, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में 36 टीमों ने भाग लिया, जिसमें से 34 टीमों ने कम से कम एक पदक जीता है, लेकिन लद्दाख और मेघालय ने एक भी पदक नहीं जीता है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने एक भी मेडल प्राप्त नहीं किया? तो वो कौन से राज्य हैं? लद्दाख और मेघालय। अगला क्वेश्चन, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में कितने नए खेलों को शामिल किया गया?
तो यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी आठ। इस वर्ष राष्ट्रीय खेल इवेंट में इसके martial art, roll ball, sepak takraw, Kalaripayattu, pencak silat, mini golf, लगोरी और गटका को पहली बार शामिल किया गया है। वहीं याचिंग और ताइक्वांडो को एक बार फिर से राष्ट्रीय खेलों में जगह दी गई है। यानी ये खेल पहले भी राष्ट्रीय खेलों में खेले जाते थे, लेकिन 2022 में जो गुजरात में राष्ट्रीय खेल हुए थे वहां पर इनको शामिल नहीं किया गया था। वहीं अगर हम बात करें सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में कुल कितने खेल खेले गए, तो 43 खेल यहाँ पर खेले गए। अगला क्वेश्चन, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का थीम सॉन्ग तू खेल ऐसा खेल जैसे कोई भी खेला ना हो किसने गाया है? तो यहाँ पर right answer option number A Samarpit Golani. इस थीम गीत के गायक और संगीतकार समर्पित गोलानी हैं और इसमें महान अभिनेता अमिताभ बच्चन की भी प्रतिष्ठित आवाज शामिल है। इसमें शुरुआत में कुछ जो बोला जाता है उसमें अमिताभ बच्चन जी की आवाज है। अगला क्वेश्चन, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल 2023 में राजा बलिंद्र सिंह ट्रॉफी किसने जीती? तो यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी महाराष्ट्र। बात करें राजा भलेंद्र सिंह ट्रॉफी की, तो ये ट्रॉफी राष्ट्रीय खेल में सबसे ज्यादा स्वर्ण पदक विजेता को दी जाती है। और आपको ध्यान रखना है महाराष्ट्र ने सबसे ज्यादा स्वर्ण पदक जीते हैं जिनकी संख्या है 80। अगला क्वेश्चन, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल 2023 में सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी का पुरस्कार किसने जीता? तो यहाँ पर right answer option number D Shrihari Nataraj. Shrihari Nataraj ने राष्ट्रीय खेल 2023 में कुल 10 पदक जीते, जिसमें 8 स्वर्ण, 1 सिल्वर और 1 कांस्य पदक शामिल है। बात करें श्रीहरि नटराज की, तो ये एक भारतीय तैराक हैं और कर्नाटक राज्य के रहने वाले हैं। अगला क्वेश्चन, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल 2023 में सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी का पुरस्कार किसे दिया गया? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, यानी प्रणति नायक और संयुक्ता प्रसेन काले। प्रणति नायक और संयुक्ता प्रसेन काले को संयुक्त रूप से सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी का पुरस्कार दिया गया है। प्रत्येक ने 4 स्वर्ण और 1 रजत पदक अपने नाम किया है, यानी प्रणति नायक ने भी 4 स्वर्ण और 1 रजत पदक जीता है और संयुक्ता ने भी 4 स्वर्ण और 1 रजत पदक जीता है। बात करें प्रणति नायक की, तो ये महाराष्ट्र से हैं और संयुक्ता प्रसेन ओडिशा की रहने वाली हैं। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय खेल 2023 का उद्घाटन किसने किया? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा option number A Narendra Modi ji. उद्घाटन समारोह की अध्यक्षता नरेंद्र मोदी जी ने की और समापन समारोह की अध्यक्षता जगदीप धनखड़ जी ने की। अगला क्वेश्चन, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का आधिकारिक प्रायोजक कौन है? तो यहाँ पर right answer option number B Paytm. अगला क्वेश्चन, अड़तीसवें राष्ट्रीय खेलों 2024 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए उत्तराखंड। वहीं बात करें छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों की, जिनका आयोजन 2022 में हुआ, तो कहाँ हुआ था ये आयोजन? गुजरात राज्य में। अगला क्वेश्चन, पहली बार राष्ट्रीय खेलों का आयोजन कब किया गया? तो राइट आंसर है यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए 1924। 1924 में राष्ट्रीय खेलों का आयोजन अविभाजित भारत के लाहौर में किया गया था। 1940 से पहले राष्ट्रीय खेलों को भारतीय ओलंपिक खेल के नाम से जाना जाता था, लेकिन 1940 में नौवें संस्करण के दौरान नाम बदलकर राष्ट्रीय खेल कर दिया गया था। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि राष्ट्रीय खेलों का पुराना नाम क्या था, तो नाम था भारतीय ओलंपिक खेल। और भारतीय ओलंपिक खेलों को राष्ट्रीय खेल कब बनाया गया? 1940 में। एक और महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ओलंपिक की तर्ज पर पहला राष्ट्रीय खेल 1985 में नई दिल्ली में आयोजित किया गया था। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन, स्वतंत्रता के बाद पहली बार राष्ट्रीय खेलों का आयोजन कहाँ किया गया? तो यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी लखनऊ। स्वतंत्रता के बाद पहली बार राष्ट्रीय खेलों का आयोजन 1948 में लखनऊ में किया गया। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय खेलों का आयोजन किस संस्था द्वारा किया जाता है? यहाँ पर right answer option number C भारतीय ओलंपिक संघ।